एक डायरेक्टर का काम ही सुपरविजन का होता है, मैनेजमेंट का होता है, निर्देशन का होता है। ये सारी जानकारी आपको ऑलरेडी है, पर अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से ड्राफ्ट करते हैं तो आपके पास प्रोफेशनल स्टाफ आने वाला है। इसकी वजह से उनके स्टाफ हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं और मोटिवेटेड रहते हैं तो हमेशा लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वो भी प्रेरित रहते हैं। अपने आप को एस्टेब्लिश नहीं कर पाएंगे क्योंकि कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है, तो कॉम्पिटिशन के इस दौर में अपने आप को दूसरों से अलग बनाए रखना। और हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth स्ट्रेटेजी के इस कंप्लीट कोर्स में, जिसमें हम बात करेंगे कैसे बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं। मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, नोट्स जरूर बनाएं, क्योंकि नोट्स बनाने से ही आप कोर्स को समझ पाएंगे और अपने बिजनेस में ठीक तरीके से इंप्लीमेंट कर पाएंगे। तो आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो क्या है, SOP, standard operating procedures. देखिए, हर एक बिजनेस में ना एक standard operating procedure होता है और जो लोग अपने बिजनेस में standard operating procedure को डिज़ाइन नहीं करते, हमेशा उन्हें अपने बिजनेस में इन्वॉल्व रहना पड़ता है। मतलब उनको हर बार हर प्रोसेस में हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्व रहना पड़ता है या उनके स्टाफ को इन्वॉल्व रहना पड़ता है। और जब नया स्टाफ उस कंपनी में आता है तो वो प्रीवियस स्टाफ के साथ बैठकर समझकर धीरे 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 करके चीज़ों को सीखते हैं और समझते हैं। आप इस बात को ऐसे समझ सकते हैं जैसे एक KFC का रेस्टोरेंट है और एक अदर सिंपल रेस्टोरेंट है। सिंपल रेस्टोरेंट में उसका ओनर सारी चीज़ों को बनाता है और हर बार टेस्ट में माइनर डिफरेंशिएशन आ जाता है। लेकिन KFC में अलग-अलग यूनिट्स में अलग-अलग शेफ होने के बाद भी सभी जगह पर बनाए गए प्रोडक्ट्स का जो टेस्ट है वो एक जैसा होता है। क्यों? क्योंकि वो SOP को फॉलो करते हैं, standard operating procedure को फॉलो करते हैं। अब ये क्यों बनाना चाहिए, पहले ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहते हैं, मल्टी यूनिट्स तक जाना चाहते हैं, बहुत अधिक एक्सपेंशन करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम को, प्रोसेस को डिज़ाइन करना होगा। तभी उस प्रोसेस को फॉलो करते हुए बाकी लोग भी आप ही के बताए गए दिशा निर्देश के अनुसार काम कर पाएंगे। अब ये स्टैंडर्ड अब ये standard operating procedure क्या है, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। सबसे पहली बात, ये क्लियर कट डायरेक्शन होता है और इंस्ट्रक्शन होता है आपके प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के कंप्लीट प्रोसेस को लेकर। मतलब आपको कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं इसके बारे में क्लियर कट इंफॉर्मेशन होती है। कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में कोई भी एम्प्लॉय उस बताए गए प्रोसीजर को ब्रेक करके कहीं और नहीं जा सकता, किसी और तरीके से काम नहीं कर सकता। और उसके बाद ये क्या होता है कि आपकी टीम या टीम के मेंबर या विद इन ऑर्गेनाइजेशन जितने भी लोग हैं वो कैसे एक सर्टेन प्रोसेस को फॉलो करते हुए आपके टारगेट को अचीव करेंगे। अब इसका प्रोसेस क्या है, इसको एक थोड़ा सा और डिफाइन करते हैं कि आपकी कंपनी का गोल क्या है, आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसकी कितनी क्वांटिटी आप बनाएंगे, ठीक है, इंटेंट क्या है, किस क्वालिटी का आप प्रोडक्ट बनाएंगे, उस क्वांटिटी और उस क्वालिटी को मैच करने के लिए आपकी इंस्ट्रक्शंस या डायरेक्शंस क्या रहेंगी कि क्या-क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, और स्टेप फॉलो करने के बाद जो रूट आपने डिज़ाइन किया है उस रूट के अंतर्गत ही पूरा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किया जाएगा।
तभी आप अपने गोल को अचीव कर पाएंगे। अब ये समझना बहुत ज़रूरी है कि standard operating procedure की इंपॉर्टेंस क्या है। नंबर वन, बेस्ट प्रैक्टिस। अगर आप एक ही काम को एक ही तरीके से लगातार करते जाएंगे या आपका स्टाफ एक ही काम को एक ही प्रोसीजर एक ही मेथड से लगातार करता जाएगा तो उसकी प्रैक्टिस जो है वो बहुत बेस्ट हो जाएगी, मतलब सेम टाइम में वो ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाएंगे। इसीलिए बहुत ज़रूरी है अपने बिजनेस में standard operating procedure को डिज़ाइन करने की। कंसिस्टेंसी से वो सारा काम होगा, जो भी काम आप कर रहे हैं, एक तो बेस्ट प्रैक्टिस होगी और कंसिस्टेंसी से एक ही तरह का मटेरियल, एक ही तरह का प्रोडक्शन, एक ही तरह का प्रोडक्ट आउटपुट में निकल कर आएगा। उसके बाद में प्रॉपर ऑनबोर्डिंग एंड ट्रेनिंग के लिए भी standard operating procedure बहुत ज़रूरी है। अब इसका मतलब क्या है, आपकी कंपनी में मान लीजिए एक्सपीरियंस ट्वेंटी स्टाफ है और वो एक ही काम को एक ही प्रोसेस को फॉलो करते हुए प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। अब अगर आप नए स्टाफ को रिक्रूट करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए ताकि वो ठीक तरीके से प्रैक्टिस कर पाएँ और कंसिस्टेंसी से प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर पाएँ। अगर आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है, आपके पास प्रोसीजर बना हुआ है, तो वो ऑन बोर्ड ट्रेनिंग आसानी से कर सकते हैं उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए। मेंटेन ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज, आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन नॉलेज है ना वो प्रॉपरली मेंटेन रहेगी। मतलब आपका ट्वेंटी ईयर ओल्ड स्टाफ भी जितना कैपेबल है उतना ही आपका वन ईयर एक्सपीरियंस स्टाफ होगा, उतना ही आपका न्यू न्यूली अपॉइंटेड स्टाफ है वो भी उतना ही कैपेबल होगा। इसीलिए कंपनी में sop को डिज़ाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ। देखिए, हर इंडस्ट्री का मैन्युफैक्चरिंग का एक प्रोसेस होता है, या क्लाइंट से डील करने का एक प्रोसेस होता है, या उस प्रोडक्ट को फाइनल स्टेज तक ले जाने का एक प्रोसेस होता है। इसी को डिज़ाइन करना, इसी के स्टेप्स को डिज़ाइन करना sop कहते हैं। मैं इसको एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ। मान लो आप अपैरल डिज़ाइनिंग की बात कर रहे हैं, आप रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा? कोई भी नया प्रोडक्ट जब आप डेवलप करते हो तो सबसे पहले होती है उसकी डिज़ाइनिंग। फॉर एग्जाम्पल, आप एक सूट डिज़ाइन कर रहे हैं, आपने सूट को डिज़ाइन किया, डिज़ाइन करने के बाद, डिज़ाइनिंग के बाद आप उस प्रोडक्ट की, उस डिज़ाइन का अप्रूवल लेंगे। अगर वो डिज़ाइन अप्रूवल में पास होती है तो हम अगले स्टेप को फॉलो करेंगे। अगर वो डिज़ाइन अप्रूवल में रिजेक्ट हो जाती है तो आप फिर रीडिज़ाइन करेंगे। इसी को हम sop बोलते हैं। क्या कि आपने अपैरल डिज़ाइन किया, अपैरल डिज़ाइन करने का उसको अप्रूव कराया, अप्रूव में अगर पास हुआ तो आगे स्टेप्स, नहीं हुआ तो रीडिज़ाइन। उसके बाद में वो पास हो गया तो क्या होगा, फैब्रिक का सिलेक्शन करेंगे कि वो मटेरियल या वो प्रोडक्ट किस फैब्रिक में बनने वाला है। फैब्रिक का सिलेक्शन हुआ तो फैब्रिक के सिलेक्शन के बाद उस डिज़ाइनिंग के अकॉर्डिंग कंप्लीट कटिंग होगी और उस कटिंग के अकॉर्डिंग स्टिचिंग होगी। स्टिचिंग होने के बाद उसकी फाइनल फिनिशिंग होगी। फिनिशिंग होने के बाद उसकी टेस्टिंग होगी कि जो प्रोडक्ट आपने डिज़ाइन किया था क्या वो वैसा ही बनकर आया है जैसा बनना चाहिए था या नहीं। उसके बाद क्या होगा, आपकी टेस्टिंग में वो प्रोडक्ट या तो पास होगा या रिजेक्ट होगा। अगर रिजेक्ट होगा तो डिज़ाइनिंग पर फिर दोबारा से यहाँ पर काम शुरू हो जाएगा, और अगर पास होता है तो उसके बाद उस प्रोडक्ट का ड्राफ्ट डिज़ाइन हो जाएगा। ड्राफ्ट सेटिंग का मतलब अगर आप रेडीमेड गारमेंट में देखें तो एक प्रोडक्ट बनने के बाद उसका स्ट्रक्चर का ड्राफ्ट बना लेते हैं, उसके पैटर्न्स बना लेते हैं। प्लास्टिक के भी होते हैं, कई बार आप गत्ते के पैटर्न देखते हैं, उस पैटर्न की कटिंग करके डिज़ाइन कर लेते हैं और उसी पैटर्न के आधार पर लार्ज नंबर ऑफ पीसेस को काटा जाता है। जो आपका फैब्रिक है उसमें से हज़ार पीस, पाँच सौ पीस एक साथ इकट्ठे काटे जाते हैं उस ड्राफ्ट के अकॉर्डिंग। तो आपका ड्राफ्ट अप्रूव हुआ है तो आप ड्राफ्ट सेटिंग करेंगे। उसके बाद मास प्रोडक्शन के लिए जो भी प्रोसेस होता है कटिंग का, cutting, stitching, finishing, testing, cutting, stitching, finishing, testing ये लगातार चलता रहेगा। मास प्रोडक्शन के बाद क्या होगा, आपका सारा मटेरियल पैकेजिंग में जाएगा, पैकेजिंग के बाद वो स्टॉक में जाएगा और स्टॉक के बाद वो मटेरियल डिस्पैच हो जाएगा। तो ये क्या रहा, एक standard operating procedure रहा रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री का। ऐसे हर इंडस्ट्री का एक प्रोसीजर होता है। जैसे हमारी जो इंडस्ट्री है वो मॉड्यूलर किचन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है। अब मॉड्यूलर किचन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में क्या होता है, क्योंकि मॉड्यूलर किचन एक कस्टमाइज प्रोडक्ट है, कस्टमर की ज़रूरत के हिसाब से बनाया जाएगा, तो उसका प्रोसेस क्या होगा, आइए मैं इसको एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बता देता हूँ। इसका एग्जाम्पल क्या होगा कि सबसे पहले साइट विजिट, जो क्लाइंट की साइट है हमारा एग्जीक्यूटिव उसकी साइट को विजिट करेगा। साइट को विजिट करने के बाद साइट का मेजरमेंट, मेजरमेंट के बाद में क्लाइंट रिक्वायरमेंट की ग्राहक की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उन रिक्वायरमेंट के बाद क्या होगा, डिजाइनिंग, डिजाइनिंग, डिजाइनिंग बनेगा। अब डिजाइनिंग को अप्रूवल के लिए हम कस्टमर को भेजेंगे, क्लाइंट को वो डिजाइन भेजेंगे। फॉर एग्जाम्पल क्लाइंट ने वो डिजाइन अप्रूव कर दिया, अब इसके दो रिजल्ट आएंगे, यस या नो। अगर मान लीजिए उसका नो आया है तो उसको रीडिज़ाइन करेंगे, फिर कस्टमर को भेजेंगे, फिर उससे लेंगे यस और नो। अगर फिर नो करता है फिर डिज़ाइन करेंगे, फिर क्लाइंट को भेजेंगे। जैसे ही वो डिज़ाइन को यस करेगा उसके बाद वो डिज़ाइन जाएगी प्रोडक्शन में, जिसमें मटेरियल का सिलेक्शन होगा कि क्या क्या मटेरियल उसमें लगने वाला है। उस मटेरियल के आधार पर उससे रिलेटेड हार्डवेयर, एक्सेसरीज और उसकी कटिंग, पेस्टिंग, ये सारी चीज़ें डिज़ाइन होगी। और डिज़ाइन करने के बाद वो डिलीवर कहाँ हो जाएगा, उसी साइट पर। जैसे ही मटेरियल रेडी होगा साइट पर डिलीवर हो जाएगा। डिलीवर होने के बाद इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन के बाद फिनिशिंग लेटर जो हम क्लाइंट से साइन कराएं। तो ये मॉडुलर किचन इंडस्ट्री का प्रोसेस रहेगा। हर इंडस्ट्री में ऐसी एक प्रोसेस है। आप सिंपल एग्जांपल देख लीजिए, आप किसी मूवी हॉल में जाते हैं, सिनेमा हॉल में जाते हैं, तो वहाँ के जो वॉशरूम को आप यूज़ करते हैं उसकी क्लीनिंग का भी एक standard operating procedure उसके बैक डोर पर लगा होता है कि क्लीनर आएगा, उसने ये काम किया, उसने फर्श साफ़ किया, उसने टाइल साफ़ की, उसने ये साफ़ किया, सारी चीज़ें पॉइंट्स पे लिखी होगी, उसने क्या क्या चीज़ें वॉश की, वो सारे स्टेप्स लिखे होंगे। उसको वहाँ पर डेली डे डेली शेड्यूल के अकॉर्डिंग वो टिक करता है, है ना। तो इसका मतलब हर एक काम को करने के लिए एक standard operating procedure है। ज़रूरत है उस प्रोसीजर को डॉक्यूमेंट करने की, मतलब सही तरीके से step by step one two थ्री फोर फाइव सिक्स आपके नंबर ऑफ स्टेप्स को डिफाइन करने की। जब आप नंबर ऑफ स्टेप्स को डिफाइन कर देंगे तो आपका कोई भी एम्प्लॉय, चाहे वो एक्सपीरियंस्ड हो या वो नया हो, वो उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए फाइनल प्रोसीजर तक पहुंचेगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़रूरी है कि अगर आप अपने बिजनेस को एक सिस्टमेटिक बिजनेस के रूप में ड्राफ्ट करना चाहते हैं, डिज़ाइन करना चाहते हैं, तो अपनी कंपनी में हर काम को करने के लिए एक standard operating procedure को आप डिज़ाइन करें। चाहे वो आ, किसी भी क्लाइंट के बिल को इशू करने से लेकर मेटल डिस्पैच करने तक का हो, या किसी भी प्रोडक्शन यूनिट में रॉ मेटल खरीदने से लेकर फिनिश प्रोडक्ट को बनाने का हो, या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो मेटल बनकर तैयार हुआ है उसकी स्टॉकिंग से लेकर डिस्पैच के सिस्टम तक का हो, या क्लाइंट के सेलिंग प्रोसीजर से लेकर बायर के मटेरियल सप्लाइंग प्रोसीजर की पेमेंट शेड्यूल को डिज़ाइन करने का हो, या अपने बिजनेस में अपने बैंकिंग ट्रांजैक्शन को कैसे मॉनिटर करना है और कैसे ड्राफ्टिंग करनी है उसको लेकर डिज़ाइन करने का हो। आपको ज़रूरत है हर काम को लेकर एक standard operating procedure को डिज़ाइन करने की। इसके अलावा आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो पहले वो आप डायरी में नोट कर लें, और डायरी में नोट करने के बाद जब हम क्यू एंड ए करेंगे तो क्यू एंड ए में अपने क्वेश्चंस को रखें, उसका जवाब हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। फ्रेंड्स, इसके अलावा ये जो वीडियोस हैं वो केवल तभी कारगर होंगी जब आप इनका इंप्लीमेंटेशन अपने बिजनेस में स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।